Hello friends, welcome to my YouTube channel KMP Education. Today we will learn spoken English. आज हम सीखेंगे spokenenglish. बोलचाल में अभिवादन के वाक्य। अपने से बड़ों, रिश्तेदारों व पद में ऊंचे अधिकारियों के साथ उषाकाल से लेकर दोपहर बारह बजे तक। नमस्ते दादाजी, गुड मॉर्निंग ग्रैंडपा। नमस्ते पिताजी, गुड मॉर्निंग डैड। नमस्ते सर, गुड मॉर्निंग सर। दोपहर बारह बजे से शाम पाँच बजे तक। नमस्ते दादी जी, गुड आफ्टरनून ग्रैंडमा। नमस्ते माताजी, गुड आफ्टरनून मम्मी। नमस्ते बेटी, गुड आफ्टरनून डियर। सायं पाँच बजे के बाद क्या बोला जाता है? नमस्ते चाचा जी, गुड इवनिंग अंकल। नमस्ते चाची जी, गुड इवनिंग आंटी। नमस्ते बेटे, गुड इवनिंग डियर। दिन में किसी समय अच्छा सर चलते हैं, good day to you sir. भेंट के समय आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई, प्लीज्ड टू मीट यू। किसी भी समय इनफॉर्मल ग्रीटिंग्स अपने मित्रों व बराबरी के लोगों के साथ। Hi Simi, hi Ankur, hello uncle, hello Nishi, hello Kush, hello Mrs Mehra. विदाई के समय अच्छा चलते हैं बच्चों, गुड बाय चिल्ड्रन। अच्छा बाय बाय, चलते हैं प्रिय, फेयरवेल डियर। अच्छा फिर मिलेंगे, bye, see you, so long. अच्छा दोस्तों, अब ये याद रखें, रिमेंबर, हिंदी और अंग्रेज़ी में संबोधन का अंतर। अंग्रेज़ी में ग्रैंडफादर को संक्षेप में ग्रैंडपा कहते हैं। फादर के लिए डैड या डैडी शब्दों का भी प्रयोग किया जाता है। ग्रैंडमदर को संक्षेप में ग्रैंडमा कहते हैं। मदर के लिए मॉम या मम्मी शब्द का भी प्रयोग किया जाता है। अंग्रेज़ी में चाचा, ताया, मामा, मौसा, फूफा सभी को अंकल कहा जाता है। चाची, ताई, मामी, मौसी, बुआ सभी को आंट या आंटी कहा जाता है। किसी भी पुरुष के लिए आदर सूचक शब्द सर का प्रयोग किया जाता है। किसी भी महिला के लिए आदर सूचक शब्द मैडम का प्रयोग किया जाता है। चचेरे, ममेरे, मौसेरे या फुफेरे भाई या बहन किसी के लिए भी केवल कजिन शब्द प्रयोग में आता है, कजिन ब्रदर या कजिन सिस्टर नहीं। विवाहित महिला के नाम या उपनाम से पहले मिसिस तथा अविवाहित महिला के लिए मिस का प्रयोग किया जाता है। मिस का प्रयोग अविवाहित या विवाहित किसी भी स्त्री के नाम या उपनाम से पहले किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसी लगी ये मुझे बताएं और कमेंट करना न भूलें और KMPEducation YouTube channel को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें। Thank you.